मैं देव प्रकाश गुजेला असनकोत्त संस्क्रीत विभाग मगद विद्याले बोध्रिया का सोज़शात्र हूं आज मैं बैदिक परंपरा में ध्यान यूँ नामक विशय को प्रस्तुत करने जा रहा हूं प्रस्तावना ध्यान का अर्थ बामन सीवराम आप्टे ने अपने संस्क्रीत हिंदी सब्दकोष में ध्यान का अर्थ करते हुए लिखा है ध्या और लिट पूर्वक ध्यान सब्द निस्पन होता है जिसका अर्थ है मनन, विमर्ष, विचार और चिंतन योग का अर्थ करते हुए आपटे ने कहा है यूज भवादो घैव फुर्वक योग सब्द निस्पन होता है जिसका साथिक अर्थ है जोड़ना, मिलाना, मिलाप, संगम, मिश्रन, आदिव बैदिक सहित में ध्यान का अस्थान, बैदिक सहित में वेदो में ध्यान, वेदो में ध्यान का उलेक प्राचीन, रिशियों और मंत्रों में मिलता है जो साथकों को आंत्रिक सांती और सत्त की खोज के लिए प्रेडित करता है उपनिस्तों में ध्यान, उपनिस्तों में ध्यान को आत्म ज्यान और मोक्ष प्राप्ति का परमोक्षाधन बताया गया है यहां ध्यान की विध्यों और उसके लावों का विस्तित बढ़नन मिलता है योग सुत्र में ध्यान पतंजली के योग सुत्र में ध्यान पो अस्टांग योग का एक महत्पून अंग माना गया है जो की समाधिक योड ले जाता है परतंजली के अस्टांग योग में यम, नियम, आसन, प्रानाया, प्रत्यहार, ध्यान, धार्ना और शमादी है ध्यान योग की अभधारना आत्मा और परमात्मा का मिलन ध्यान योग वह शाधना है जिसमें साधक अपनी मन, बुद्धी और अहंकार को नियंत्रित कर आत्मा और परमात्मा के एकत्व का अनुभव कराता है ध्यान की अवस्थाएं, ध्यान की प्रकिरिया में मनुष्ट के विचार और भावनाएं सुद्ध होकर अंधता उसे ध्यान की गहरी और सांती देने वाली अवस्थाओं में परवेश कराती है वैदिक दिश्टिकोन, वैदिक परमपरा में ध्यान को आत्मा की शुद्धी और मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग माना गया है जहां साधक, मन और इंद्रियों को सैमित कर उप्चेतना की अवस्था प्राप्त करता है ध्यान योग के प्रकार श्रविकल्प शमाधिव इस अवस्था में साधक के मन में विचार और शंकल्प होते हैं इसमें विचारों का अवलोकर करते हुए साधक इस्थिर्ता योर बढ़ता है इसका उदेश मानसिक सांति और इस्थिर्ता को प्राप्त करना है निर्विकल श्रमाधिव यह ध्यान की उस्तम अवस्था माना गिया है विश्में सवी विचार और भावनाय समाप्थो जाती है साधक सूथ चितना में इस्थितो कर आत्मा और परमात्मा के एकत्व का अनभाव कराता है उदेश इसमें आत्मा और परम के पूर्ण एकत्व की प्राप्ति होती है ध्यान योग के मानसिक लाव, मानसिक सांती और इस्थिता ध्यान योग से मन में इस्थिता आती है जिससे तनाव और चिंता में कमी होती है यह बेक्ति को मानसिक, संतूलन और आंत्रिक सांति प्रदान करता है। आत्म ज्यान और आत्म साच्छतकार ध्यान के मात्यम से बेक्ति आत्मा के बास्तविक स्वरूप को जान सकता है। यह बात्यान की प्रक्रिया को गहरा पनाता है और आत्म साच्छतकार में सहायता करता है। एकागरता और ध्यान में ब्रिदि, ध्यान यूग के अभ्याद से एकागरता की चंता में सुधार होता है। इससे मानसिक अस्पस्ता होता है और नीर्ने लेनी की छमता को बढ़ाया जा सकता है। मानसिक तनाव और अप्षाद में कमी, नियमित ध्यान से मानसिक तनाव और अप्षाद में कमी होती है। यह वेक्ति को मानसिक रूप से अधिक मजबूत और इस्थित बनाता है। ध्यान योग सारीरिक तनाप को कम करता है और सरीर को स्वस्त रखने में मदद करता है। यह रख्चा प्रिद्य स्वास्त और पट्ति रख्चा परणाली को बेहतर बनाता है। नियमित ध्यान से सरीर की उर्चा और शहन सक्ति में प्रिधी होती है। यह बेक्ति को ठकान से मुक्त कर अधी अस्पुट्टी और उट्सा प्रदान करता है। ध्यान योग के समाजी कलाप में ध्यान योग से मन, सांथ और विचार अस्पुट्ट होता है जिसे बेक्ति अपने संबंधों को बेतर ढग से संभाल सकता है। ध्यान योग बेक्ति को संतुलित, जीवन, जीने में मदद करता है। ध्यान योग के अध्यात्मिक लाप, अध्यात्मिक उन्नति ध्यान योग साधक को आत्मा की गहराई और परमात्मा के साथ एकत्व का अनवाव कराता है। आत्मा और परमात्मा का एकत्व ध्यान के माध्यम से साधक आत्मा और परमात्मा के एकत्व का अनवाव कराता है। मोक्ष और आत्म साच्छतकार। ध्यान योग मोक्ष की प्राप्ति और आत्म साच्छतकार के मार्ग को खुलता है। यह जीवन के उस्तम पुद्यशों की प्राप्ति की दिशा में एक महत्पूर्ण कदम है। अंत में हमनी स्कर्ष क्यों चलते हैं इसमें ध्यान का समगर महत्व। ध्यान योग एक समपूर्ण श्राथना है जो की मानसित, सारिरिक और आध्यात्मिक लाव प्रदान करती है। ध्यान योग वेक्तिकों संतूलिट, स्वस्थ और सांटि पूर्ण जीवन जीने में सहायता करता है। वेक्तिगत और समाजिक जीवन में ध्यान योग की प्रशंगिता, ध्यान योग्षे वेक्ति को मानसिक, अस्वस्ता, सारीरिक पूजा और आध्यात्मिक उन्नत्ति होती है, इससे समाजिक समंधों में सुधा और जीवन में गुन वत्रा को बेहतर बनाता है. ध्यान योग की नियमित ध्यान योग का अभ्यास जीवन में इस्थिता, संतूलन और शफलता को सुनिशित करता है, यह वेक्ति को आंत्रिक सांती और बाहरी शफलता की ओर मार्ट दर्शन कराता है, आध्यात्यूंक उन्नत्ति और मुख्ष, ध्यान योग आत्मा की गहराई और परमात्मा के एकत्यु की अनुभूर्टी कराता है यह आत्मा के मोक्ष की दिशा में एक महत्पूर्ण शाधन है आगे की सलाइड में मैंने संदर ग्रंत सुची को इंफ्लूड किया है इसके साथ ही मैं अपनी वानी को विराम देता हूँ धन्यवाद